नमस्कार दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त बफलु कुमार और आप देख रहे हैं बफलु यूटूब चैनल को दोस्तो अगर आपने अफितक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी तबादे ताकि मैं जो भी वीडियो अफलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंस सके साथ में वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगती है तो दोस्तों आचलिये, मैं आपको ले चल ला हूँ, खेत में जा रहा हूँ देखने के लिए कि गेहूं कब तक आटने लाइक हो जाएंगे कब कटेगा गेहूं, यही गेहूं यह मतलब खेत देखने के लिए हम चल ला है तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ खेद में और दिखाता हूँ कब तक कटेंगे गया हूँ तो चलिए दो और जाओ को लेद हैं सीस का तो तो खचास्ट आपकोर姐 coordinates जाँ आव झाल झाल तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि मैं खेत में आ चुका हूँ और यह गेहूं देख रहे हैं जो कि अभी हुआ नहीं है कम सकम अगर जिस तरह से मौसम आज कल हो रहा है उस तरह से कम सकम तस दिन मौसम हो तब जाके गया होगा इधर आपको दिखा रहा हूँ देखिए सरसों जो है वह काटके रखा गया है यह अभी एक दो दिन में काट दिया गया परसो काटा गया कल काटा गया है और यह जो है कल है साम को कल नहीं आज साम तक इसको उठा करके घर भी ले जाना है तो आप देख रहे हैं कि यह कट गया है लेकिन गयों अभी कम सकम 10 से 15 दिन ऐसे मौसम होंगे तो खीच कर ले जाएगा 10-15 दिन के बाद गयों भी कटाई शुरू हो जाएगी तो चलिए देखते हैं अब चलते हैं उड़र बार टाम बार टाम हैं अब प्रोंचे हैं बार बार टाम हैं दोओ से विख दो आट, वाइ राए, दोओ से अ को शोटिए, और ची लगने को खभाए, और यार कोंदाए, तब हो अजा कर दो आट, गजा जाए, अनल में आल, बाए, और विख खार शार को खार को ते रहते हैं, और रहते हैं, और वटेश, प्लोब से लूगर आब हैं, भ